आज है बीस फर्वरी दो हजार इकिस मुरली का सार मीठे बच्चे, तुम इश्वर्य संप्रदाय हो, तुम्हे ज्यान सूर्य बाप मिला है, अभी तुम जागे हो, तो दूसरों को भी जगाओ प्रश्न, अनेक प्रकार के टकराव का कारण तथा उसका निवारन क्या है उत्तर, जब देह अभीमान में आते हो, तो अनेक प्रकार के टकराव होते हैं, माया की ग्रहचारी बैठती है बाबा कहते, देही अभीमानी बनू, सर्विस में लग जाओ, याद की यात्रा में रहो, तो ग्रहचारी मिट जाएगी धारना के लिए मुख्य सार, पहला भारत में सुक शान्ती की स्थापना करने वा भारत को स्वर्ग बनाने के लिए आपस में सेमिनार करना है श्रीमत पर भारत की ऐसी सेवा करनी है दूसरा, सर्विस में उन्नती करने वा सर्विस से उच पद पाने के लिए देही अभीमानी रहने की मेहनत करनी है ज्यान का विचार सागर मंधन करना है वर्दान अपनी श्रेष्ट धार्नाओं प्रती त्याग में भाग्य का अनुभव करने वाले सच्चे त्यागी भव ब्राह्मनों की श्रेष्ट धार्ना है संपून पवित्रता इसी धार्ना के लिए गायन है प्राण जाएं पर धर्म न जाएं किसी भी प्रकार की परिस्थिती में अपनी इस धार्ना के प्रती कुछ भी त्याग करना पड़े सहन करना पड़े, सामना करना पड़े, साहस रखना पड़े तो खुशी खुशी से करो इसमें त्याग को त्याग न समझ, भाग्य का अनुभव करो, तब कहेंगे सच्चे त्यागी ऐसी धार्ना वाले ही सच्चे ब्रहमन कहे जाते हैं स्लोगन, सर्व शक्तियों को अपने ओर्डर में रखने वाले ही मास्टर सर्व शक्तिमान है Om Shanti